Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching B S C G lectures. तो जैसे कि गाइस आप सभी को मालूम है, आप सभी का exam B B Y C T one three three का होने वाला है। तो then उसी के रिगार्डिंग मैं एक और previous year question paper का सेट लेके आया हूँ। तो then आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका टी ई ई दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का है, यानी ये क्या है दिसंबर का। इससे पहले मैं टी ई ई जून दो हज़ार बाईस का लेके आया था। तो then आपके इसमें कई सारे टॉपिक्स क्लियर हो जाएंगे, कई सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो I hope so आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे, है ना, पूरा शुरू से लेके एंड तक देखेंगे। एंड then अगर आपको इससे रिगार्डिंग आपको क्या है, आपको पीडीएफ चाहिए, सॉल्व पीडीएफ चाहिए, तो आप हमारे TELEGRAM Channel पे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं at the rate bio lecturer, ठीक है। तो वहाँ पे भी जाके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको जितने भी स्टडी मटेरियल है, आपके previous year question paper है एंड जितनी भी हमारी तरफ से जो भी प्रिपरेशन कराई जा रही है एग्जामिनेशन के से रिलेटेड, वो सभी आपको वहाँ पे प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, ठीक है। Then उसके बाद क्या है, आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं Bscg lectures, ठीक है। तो वहाँ पे आप जाके चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, bell icon button press कर दीजिएगा ताकि हमारे वीडियोस की जो नोटिफिकेशंस है आप सभी को टाइम टू टाइम मिलती रहे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए क्योंकि ये लास्ट वीडियो रहेगा मे बी। अगर आपको और इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो मैं आपको बना के दे सकता हूँ, ठीक है। तो then मैंने आपको सारा पैटर्न वैसे समझा ही दिया था कि भाई आपको किस तरीके से एग्ज़ाम जो है अटेम्प्ट करना है और किस तरीके से नहीं करना है, वो सारी चीज़ें मैंने बता दी। तो फिर से एक बार मैं रिकैप कर देता हूँ, जैसा कि आपको मालूम चल रहा है यहाँ पे बीएससी वालों का आ, क्या है, यहाँ पे एक पेपर है टर्म एंड एग्जामिनेशन का, यहाँ पे दिसंबर दो हज़ार इक्कीस आप देख ही रहे हैं। Then ये क्या है, लाइफ साइंस यानी टैक्सोनॉमी एंड एवोल्यूशन का है, ठीक है। कौन सा, plant ecology taxonomy and evolution का है। तो then इसके बाद देखिए क्या है आपका, यहाँ पे हम बात करें क्वेश्चन नंबर वन जो आपका होता है, कोई भी आपका क्वेश्चन सेट ले लीजिए, वहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन आपका कंपलसरी रहेगा। पहले आपको क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व करना है, नहीं हुआ तो आप बाद में जरूर कर सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन नंबर वन को आप छोड़ के नहीं आ सकते। Then उसके बाद आपका टाइम जो होता है टू our का होता है एंड फिफ्टी मार्क्स का आपका पेपर होता है। ये सारी बातें आपको मालूम है। Then यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे सिर्फ सिक्स सिक्स ही क्वेश्चन दे रखे हैं। प्रीवियस मतलब इससे पिछला वाला जो क्वेश्चन पेपर था उसमें सेवन क्वेश्चन थे, है ना। तो then seven में से फोर क्वेश्चन करने थे, तो यहाँ पे ऑप्शन आपके पास कम मिलेंगे। Then आपको क्या है, दो में से छः, दो से छः के बीच में आपको चार ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। Then यहाँ आपको आप क्या है, प्रॉपरली नोट पढ़ना है एक बार, है ना। नोट जब आप पढ़ लेंगे then उसके बाद आप क्वेश्चन सॉल्व करने जाएंगे। तो यानी टोटल क्वेश्चन कितने हो गए आपको, फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। और सभी क्वेश्चन के आपके क्या हैं, यहाँ पे क्या लिखे हैं, सभी क्वेश्चन के फाइव क्वेश्चंस करने हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे all question carry equal marks, सभी क्वेश्चन आपके इक्वल कैरी मार्क्स करते हैं।
तो then यहाँ पे आप देख सकते हैं question number one, question number one में आपका फिल इन the blanks है, एक नंबर का एक ब्लैंक्स है, है ना, चार आपके वो है फिलअप है, उनको आपको भरना है। Then उसके बाद क्वेश्चन नंबर बी में देखें तो ये भी आपका क्या है, यहाँ पे करेक्ट आंसर को टिक करना है, then उसके बाद यहाँ पे फिल करना है ना। तो then इस तरीके से आपको एक क्वेश्चन पे एक नंबर मिलने वाले हैं, है ना, और इसमें से आपको चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। यहाँ पे मे भी आपके पांच क्वेश्चंस दे रखे हैं इस फिलअप में, है ना। तो आपको क्या है, इनमें से चार आपको जो भी आ रहा होगा इन पांचों में से आपको चार अटेम्प्ट करने हैं। Then उसके बाद हम देख ले question number two. Question number two में आपका जो है, नहीं यहाँ पे सी रह गया एक, यहाँ पे आपका फिर मैचिंग है। तो आपका जो कॉमनली अगर मैं बताऊँ, ट्रू फॉल्स हो गया, फिल इन the blanks हो गया, मैचिंग हो गया, ये आपको हर क्या है एग्जाम्स में आते ही आते हैं और ये जस्ट फ्री के ही नंबर होते हैं आपके, है ना। ये आपका मिलेगा आधा आधा नंबर का होगा ये, ठीक है। अगर आप इस पूरे को सॉल्व करते हैं तो then आपको टू मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाना है। Then उसके बाद सेकंड नंबर क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम। यहाँ पे आपका जो आ, क्या कहते हैं क्वेश्चन है, यहाँ पे दो मार्क्स कैरी करता है, नहीं दो क्वेश्चन है, इनमें से दो क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं। यहाँ पे फोर क्वेश्चंस दिए हुए हैं, टू क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं और टोटल इसकी मार्किंग वैल्यू है पाँच नंबर, यानी ढाई नंबर आपको क्या है ईच क्वेश्चन पे मिलने वाले हैं। Then उसके बाद बी पे आ जाते हैं हम। यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर के बारे में बताना है, इसमें भी आपको क्या है पाँच नंबर मिलने वाले हैं। Then उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाते हैं, इसमें डिस्कस करना है selection of taxonomic characters of the is the most criterion for classification system, ठीक है। इसमें भी आपको पांच नंबर मिल जाएंगे। इसमें भी आपका बी वाला जो क्वेश्चन है, इसमें साइटो साइटोटैक्सोनॉमी एंड कीमोटैक्सोनॉमी में डिफरेंस बताना है, तो इसमें भी आपको पांच नंबर मिलने वाले हैं तीसरे में। एंड उसके बाद चौथा क्वेश्चन है, इसमें क्या है डवार क्या है डार्विनिज्म एंड लमार्किज्म के बारे में डिफरेंस बताना, कंपेयर करना है जस्ट, और यहाँ पे इनके क्या है एग्जाम्पल्स भी आपको देने हैं। Then उसके बाद और आपका क्वेश्चन कौन सा है, हाँ यहाँ पे पांच नंबर क्वेश्चन देखेंगे, पांचवा नंबर यहाँ पे क्या है शॉर्ट नोट्स लिखना है, ठीक है, इनमें से आ, किसी दो के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैकेनिज्म ऑफ स्पेसिएशन के बारे में लिखना है, then इसमें इंडस्ट्रियल मेलानिज्म के बारे में एंड जियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स के बारे में आपको बताना है। इसमें भी आपका क्या है फाइव इंटू टू, यानी आपका टोटल टेन मार्क्स का होने वाला है, एक क्वेश्चन आपका पाँच मार्क्स का होना है। Then उसके बाद सिक्स्थ वाला आप देख सकते हैं, सिक्स्थ में आपका डिस्क्राइब करना है साइटोलॉजिकल अप्रोच के बारे में, है ना, जो कि आपका टैक्सोनॉमी में यूज किया जाता है, ये भी पांच नंबर का है। And explain in the role of language in human evolution, ये भी आपका पांच नंबर का है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करने हैं, इनमें से एक क्वेश्चन को आपको स्किप करना है, चाहे आप सिक्स छोड़िए, चाहे फिफ्थ छोड़िए, चाहे फोर्थ छोड़िए, चाहे थर्ड छोड़िए या सेकंड छोड़िए, ठीक है। एक क्वेश्चन को स्किप करना है, पहला वाला क्वेश्चन कंपलसरी है। Then उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे, देखिए हम फिल इन the blanks की बात करेंगे। तो जस्ट गाइज ये जो फिल इन the blanks है इसको हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला क्वेश्चन नंबर जो है ये क्या कह रहा है, जो एक एरिया है यहाँ पे लिखा है an area Area dedicated to conserve environment, natural and historical objects and to conserve the wild life therein is called. तो इसे क्या कहते हैं, यानी एक एरिया जो जहाँ पे क्या है हम एनवायरनमेंट को कंजर्व करते हैं, नेचुरल एंड हिस्टोरिकल ऑब्जेक्ट्स को कंजर्व करते हैं एंड जो वाइल्ड लाइफ को कंजर्व करते हैं, तो उस एरिया को क्या कहते हैं। तो थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है कि भाई अगर हम इस इस टाइप के एरिया की बात कर रहे हैं तो ज़रूर हम किसी एक रिजर्व एरिया की बात करें जहाँ पे इन सभी चीज़ों को क्या है आरक्षित करके रखा जाता है, तो वो आपका कौन सा होता है, तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है, ठीक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, कोई दिक्कत। Then यहाँ पे लिखा है फाइव किंगडम कॉन्सेप्ट जो है वो किनके द्वारा प्रपोज किया गया। तो आपको थोड़ा सा और याद करना है, अपने दिमाग पे जोर जोर देना है, तो then आपको याद आ जाएगा रॉबर्ट। ये सारे बहुत इजी सा है ना, फ्री का मार्क्स है। रॉबर्ट विटेकर जो थे, या आर एच विटेकर भी कहते हैं इनको, एच का तो मालूम नहीं क्या है, लेकिन आर से होता है इनका रॉबर्ट। तो रॉबर्ट विटेकर, विटेकर्स ने ही प्रपोज करा था, ठीक है, कोई दिक्कत है। ये सारी चीजें आपने छोटी क्लास में पढ़ी है। Then इसके बाद यहाँ पे लिखा है फॉसल फाइकस जो है, फाइसेस जो है, ये आपका क्या कहलाता है, और यहाँ पे डैश में लिखा है give important clues about the food exhibit extinct animal, जो कि आपका क्या है एक तरीके से क्लूज देता है, इंपॉर्टेंट क्लूज देता है, जो कि आपके जो फूड जो एग्जिबिट करते थे, जो आपके एनिमल एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, विलुप्त हो चुके हैं, तो उस टाइप के जो एनिमल होते हैं जिनके फॉसल फाइकस को हम स्टडी करते हैं, वो फाइसेस क्या होता है आपका, फाइकस फाइकस सॉरी, तो ये आपका होगा कैप्रोलाइट कहते हैं इसे, क्या कहते हैं, कैप्रोलाइट कहते हैं, ठीक है। एंड then उसके बाद लिखा है यहाँ पे dash refer to behavioural pattern of an individual in the population for the benefit of the other members. तो यहाँ पे क्या होगा, dash refer the behavioural pattern of an individual in the population benefits the other member. इसका क्या होगा, चलिए इसको मैं बाद में बताऊंगा आपको। Then आगे हम चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चूज the correct answer यहाँ पे लिखा है आउट ऑफ टर्म्स, यानी words given within the bracket, जो ब्रैकेट्स में आपके क्या है वर्ड्स दिए हुए हैं, इनमें से आपके चार ही करने हैं। यहाँ पे पांच क्वेश्चंस दिए हुए हैं, आपको चार अटेम्प्ट करने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे डैश लिखा है, यहाँ पे dash uses the radioactive isotopes to determine the exact age of rock and fossils, यानी जो आपका जो रॉक होता है या फॉसल्स होता है उनकी एग्जैक्ट एज को मालूम करने के लिए कौन से र, आ, मतलब जो हम रेडियो एक्टिव आइसोटॉप्स का यूज़ करते हैं तो वो हम किस लिए, मतलब कौन सा प्रोसेस होता है उसके बारे में हम लिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक रिलेटिव डेटिंग लिखा है, एक एब्सोल्यूट डेटिंग लिखा है। तो इसमें से आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा guys absolute dating. Absolute dating जो है वो यूज करता है रेडियो एक्टिव आइसोटॉप्स को, है ना, वो पता लगाने में, क्या पता लगाने में, तो exact exact age of rock and fossils के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, एब्सोल्यूट डेटिंग। कोई दिक्कत? यहाँ पे टिक लगा दीजिए। Then उसके बाद यहाँ पे लिखा है वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स जो है वो ह्यूमन is a मतलब कौन सा ऑर्गन होता है, यहाँ पे होमोलॉगस ऑर्गन होता है, वेस्टिजियल ऑर्गन होता है। तो मैं आपको बता दूं वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स जो होता है वो आपका होता है वेस्टिजियल, यहाँ पे मैं लिख दूं वेस्टिजियल ऑर्गन, ठीक है, कोई दिक्कत? ये सारे क्वेश्चन पता है बाहर से लग रहे हैं क्योंकि मैंने काफ़ी इनको बुक में सर्च करा, मेरे को इसके आंसर्स नहीं मिले। तो मैं भी पता नहीं ये जो आपके दो हज़ार इक्कीस वाले पेपर है इसमें ज़्यादातर क्वेश्चंस ऐसे लगते हैं बाहर से हैं और अलग टाइप के बिल्कुल लग रहे हैं। तो खैर जाने दीजिए, आप ऐसा समझ लिया, मैंने बता दिया आपको। वर्स्टिजियल ऑर्गन जो होता है, जो आपके दोनों small intestine and large intestine के पास जो इंटरसेक्शन वाला जो पार्ट होता है ना, स्मॉल एंड लार्ज इंटेस्टाइन के जंक्शन वाला पार्ट होता है ना, जंक्शन वाला पार्ट, जंक्शन वाला पार्ट होता है, वहीं पे आपका वेस्टिजियल ऑर्गन प्रेजेंट होता है। समझ गए आप? तो आपको मालूम होगा अपेंडिक्स कहाँ होता है ह्यूमन बॉडी में। तो वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स जो होता है ह्यूमन का वेस्टिजियल ऑर्गन होता है, जो लार्जर एंड स्मॉलर इंटेस्टाइन के जस्ट जंक्शन पे प्रेजेंट होता है। Then उसके बाद हम बात करें तीसरा क्वेश्चन लिखा है at the level of dash taxonomy the organism are identified, named and characterize. तो इसमें से कौन सा टैक्सोनॉमी है जिसमें हम क्या है ऑर्गेनिज्म के नेम को और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को हम आइडेंटिफाई करते हैं। तो आपने अगर पढ़ा होगा तो then आप सभी को मालूम होगा क्या है अल्फा टैक्सोनॉमी। हम क्या कहते हैं अल्फा टैक्सोनॉमी। अल्फा टैक्सोनॉमी में हम क्या करते हैं, जो लेवल ऑफ अल्फा टैक्सोनॉमी हम उसमें ऑर्गेनिज्म के आइडेंटिफाइड नेम के बारे में जानते हैं और कैरेक्टराइज करते हैं, ठीक है, नाम को आइडेंटिफाई करते हैं एंड कैरेक्टराइज भी करते हैं उस स्पीसीज को। Then उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आ जाते हैं। इसमें लिखा है the system of classification जो है बेस्ड होता है exclusively upon face value of observed character character without direct inference of phylogeny is. तो क्या होगा यहाँ पे, फाइनेटिक होगा या नेचुरल होगा, ठीक है, कौन सा क्लासिफिकेशन है। इसमें सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन लिखा है जो कि आपका बेस होता है एक्सक्लूसिवली किसके ऊपर, तो फेस वैल्यू पे, है ना, जो कि ऑब्जर्व होता है किसके अकॉर्डिंग, जो कैरेक्टर होता है ना without direct reference to phylogeny, phylogeny के बिना रेफरेंस के, तो आपका कौन सा हो जाएगा इसमें, फैनेटिक क्लासिफिकेशन या नेचुरल क्लासिफिकेशन। तो इसका एक्चुअल में आंसर आएगा फैनेटिक क्लासिफिकेशन, ठीक है। Then उसके बाद यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन है, फिफ्थ क्वेश्चन है, वैसे तो आपको अगर इनमें से चार आ चुका है तो then उसके बाद आपको फिफ्थ वाला अटेम्प्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप एक्स्ट्रा दिमाग लगाइएगा तो मे बी आपके मार्क्स वगैरह भी कट सकते हैं, तो आपको एक्स्ट्रा अटेम्प्ट नहीं करने। यहाँ पे आप देख लीजिए क्योंकि होता क्या है दरअसल अगर आपने चार अटेम्प्ट पांच अटेम्प्ट कर लिया, उसमें से आपके क्या हो गए दो, एक पहले में एक गलत निकल गया, क्या है पहले में एक गलत निकल गया, तो वो मास्टर क्या करेगा, वो उसके पहले के अकॉर्डिंग वो मार्क्स को कट करेगा, भले आपका चौथा पांचवा क्यों ना सही हो, ठीक है। तो then उसके बाद हम देखें डैश the systematics या मैं बोलूँ taxonomy is the dash identifying naming and classifying all organism. तो ये यहाँ पे कौन सा जो प्रोसेस है, या मैं बोलूँ यहाँ पे सिस्टमेटिक आएगा कि टैक्सोनॉमी आएगा, साइंस आएगा, जिसमें आइडेंटिफाई करते हैं, नेमिंग करते हैं और क्लासीफाई करते हैं ऑल ऑर्गेनिज्म को। तो सिंपली यहाँ पे हम क्या कर देंगे, यहाँ पे हम टैक्सोनॉमी को टिक लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि टैक्सोनॉमी के ही अंडर हम क्या करते हैं, नेमिंग करते हैं ऑर्गेनिज्म की, है ना, क्लासीफाई भी करते हैं, तो ये आपका टैक्सोनॉमी हो जाएगा, कोई दिक्कत। Then उसके बाद हम आ जाते हैं मैच the followings में। Then यहाँ पे मैच the items करना है, कॉलम ए को उसको दिए हुए कॉलम बी से मिलाना है, इसमें दो नंबर का है, मैंने बता दिया, यानी अगर एक आप टिक करेंगे तो आधा नंबर मिलेगा, तो आपको तो ये पूरा ही करके ही आना है। तो then इसमें मैं बता दूं साइनोबैक्टीरिया <clears throat> normally आप सभी को मालूम होगा, साइनोबैक्टीरिया से याद होगा जब हम B B Y C T one three one पढ़ रहे थे तो जस्ट ये मोनेरा में आता था, तो ये तो बहुत ईजी है आपका, साइनोबैक्टीरिया आप मोनेरा में लगा देंगे। फर्न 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 आपको याद नहीं आ रहा तो then इसको आप स्किप कर दिए। Then इसके बाद यहाँ पे क्या है, वृक्ष वृक्ष आयुर्वेदा जो है वो मतलब किन के द्वारा लिखी गई थी, तो यहाँ पे आप कॉम <clears throat> मैं यहाँ पे बस कॉमन सेंस की बात कर रहा हूँ कि आप क्या है कॉमन सेंस का भी यूज लगा के यूज करके आप क्या है ऐसे फिल इन the blanks को या फिर मैचिंग्स को आप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वृक्ष आयुर्वेदा कहा जा रहा है, तो ये जस्ट हमारे इंडिया से बिलोंग कर रहा कुछ ऐसा वैदिक किताब है जिसमें क्या है वृक्ष से तो आपको मालूम चल रहा है कि ये क्या है किताब पौधों के बारे में जानकारियों को रखता होगा, ठीक है। तो अभी ऐसा हम मतलब एक तरीके से हम कर रहे हैं कि जैसे कि हमें कुछ भी मालूम नहीं है, बस हम क्या कर रहे हैं एक कॉमन सेंस का यूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी नाम आपको इंडियन से देखने को लग रहा है, प्रोथेलस नहीं, थियोफेरेस्टस नहीं, यहाँ पे प्रसारा है, प्रसारा है ना, प्रसारा जो है ये थोड़ा सा इंडियन लग रहा है, तो then आप क्या है इसको यहाँ पे टिक कर देंगे वृक्ष आयुर्वेदा को प्रसारा से, और ये तो आपका साइनोबैक्टीरिया मोनेरा से टिक हो चुका है। Then आपको थोड़ा सा भी आपने सही से किताब पढ़ा होगा तो then आपको मालूम होगा फादर ऑफ बॉटनी कौन है, थियोफेरेस्टस थे, तो ये आपका थियोफेरेस्टस में लगा देंगे। Then उसके बाद फर्न आपका ऑटोमेटिकली प्रोथेलस में लग जाएगा। वैसे तो फर्न के बारे में भी आपको मालूम ही होना चाहिए क्योंकि हमने जब B B Y C T one three one में एस एस ये क्या कहते हैं एस्कोगोन आर्कियोगोनेट्स के बारे में जब हमने पढ़ा था तो then हमने उसमें फर्न आ, क्या है प्रोथेलस होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हमने जाना था। Then उसके बाद हमारा मैच the following हो जाता है। तो then उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर टू आता है। क्वेश्चन नंबर टू में हमें क्या है दो ही क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने हैं, जिसमें आपको एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन ढाई नंबर का मिलने वाला है, यानी पाँच दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे तो पाँच नंबर मिलेगा। यहाँ पे हाइब्रिड स्टेरिलिटी की बात करें, मैंने भी इस टर्म को भी काफ़ी ज़्यादा बुक में ढूंढने की कोशिश की, मेरे को ये मिला नहीं।
मे भी हो सकता है मैंने सही से नहीं देखा हो, लेकिन हो सकता है यहाँ पे आपका क्या हो, ये थोड़ा सा बाहर से हो क्वेश्चन, तो आपका कुछ भी हो सकता है क्वेश्चन पेपर में, बाहर से भी आ सकता है, अंदर में भी आ अंदर से भी हो सकता है। लेकिन क्या है कि कोविड एरा के बाद से देखा जा रहा है कि क्वेश्चन पैटर्न जो है आपका ज़्यादा हार्ड नहीं होता, इस तरीके से इतने हार्ड हार्ड क्वेश्चंस आते नहीं हैं। बट फिर भी आ, हम यहाँ पे इसको डिफाइन कर लेते हैं, क्या पता ये रिपीट हो जाए मे बी। तो then यहाँ पे देखिए हाइब्रिड स्टेरिलिटी की, तो हाइब्रिड स्टेरिलिटी जो है वो डिफाइन करता है इनहिबिशन या फिर सप्रेशन को डिफाइन करता है, किसकी, रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी को। यहाँ पे फिलियल वन लिखा है, एफ वन यानी फिलियल वन, ठीक है, पहला जो जनरेशन होता है ना उसे फिलियल वन कहते हैं। लेटर जनरेशन जो है वो hybrid between genetically different strains on population. तो जो अगला जो स्ट्रेन आता है है ना, बाद में हाइब्रिड जनरेशन जो है वो क्या है आपका, जेनेटिकली आपका डिफरेंट होगा, है ना, स्ट्रेन, और पॉपुलेशन आपका पूरा डिफरेंट होगा, usually belong to different species, और हो सकता है कि मे बी वो क्या हो डिफरेंट बिलोंग, मतलब डिफरेंट स्पीसीज से भी बिलोंग करते हो। ये जो reproductive isolation mechanism, isolating mechanism जो है, जो कि फंक्शन कैसे करता है, to prevent the exchange of gene, जो कि एक तरीके से एक्सचेंज ऑफ जीन को रोकने का काम करता है कि जीन का उसमें एक्सचेंज ना हो बिटवीन पॉपुलेशन के बिटवीन, ठीक है। Within the confines the genus Drosophila, यहाँ पे लिखा है कि जो आपका जो जीनस डोरसोफिला के अंदर जो है there is exist abundant hybrid material, कई सारे हाइब्रिड मटेरियल अबेंडेंट होते हैं, काफी मात्रा में होते हैं। तो इसमें लिखा है even the crucial border line cases between the races and species, एक तरीके से क्या है, एक क्रूशियल बॉर्डर लाइन होता है केसेस, कुछ केसेस में है ना, बिटवीन रेसेस और डिफरेंस में, अलग अलग रेस हो गया ना, अलग अलग मैं बोलूँ नस्ल का या इस अलग अलग स्पीसीज का, है ना। तो इसमें लिखा है विथ which one में may probe the problems of basis hybrid sterility. तो एक तरीके से ये क्या है, मे बी प्रॉब्लम एक तरीके से बन सकता है, है ना, किस तरीके से जो बेस है हाइब्रिड स्टेरिलिटी का, इसमें लिखा है जेनिक जेनिक क्रोमोसोमल साइटोप्लाज्मिक, है ना, and those origin and reinforcement, एक तरीके से रेनफोर्स करना, एक तरीके से उसमें एक तरीके से लागू करना ना। तो यहाँ पे लिखा है those the origin and reinforcement of hybrid, मतलब एक तरह से हाइब्रिड स्टेरिलिटी को लागू करने के लिए जो उसका जो ऑरिजिन और जो है ना, तो इसमें क्या लिखा है as the by product of genetic divergence, एक तरीके से उसका जो बाय प्रोडक्ट होगा क्या होगा, जेनेटिक डाइवर्जेंस, है ना, via natural selection operating to prevent the production of reproduction and ill adapted genotypes और बोथ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, वह जेनेटिक नेचुरल सिलेक्शन के अकॉर्डिंग तो ऑपरेट करता है क्या, to prevent the production and reproduction of ill adapted genotypes, ठीक है, जो आपके इल एडेप्टेड मतलब जो बीमारी एडेप्ट कर लेते हैं जीनोटाइप्स, है ना, तो उनको एक तरीके से प्रिवेंट करने का काम करता है। जस्ट आप समझ सकते हैं हाइब्रिड स्टेरिलिटी, स्टेरिलिटी यानी बांझपन होता है, है ना, एक तरीके से उनके रिप्रोडक्शन में आपका क्या है, उसमें कुछ जो इल है या मैं बोलूँ किसी टाइप का डिजीज, उसको रोकने का के लिए हम इसका यूज भी करते हैं। Then हाइबेरियम की बात, हर्बेरियम की बात कर ले, सॉरी हर्बेरियम आप सभी ने टॉपिक पढ़ा होगा अपने सेकंड वाले टैक्सोनॉमी की बुक में। तो then इसमें आपका क्या है, इसके बारे में कौन नहीं जानता होगा, बच्चा इलेवंथ में, ट्वेल्थ में, नाइन्थ में हर बार बच्चे ने अच्छे से पढ़ा है। तो यहाँ पे लिखिए क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें जो डेफिनेशन है हर्बेरियम का क्या होता है, तो हर्बेरियम एक प्लेस होता है where dried and mountain specimens and stored according to recognized system classification evolve for any references. यहाँ पे क्या लिखा है, जो हर्बेरियम है वो क्या है, एक प्लेस होता है जिसमें हम क्या करते हैं, ड्राइड और माउंटेड स्पेसिमेन है उसको हम स्टोर करके रखते हैं और एक रिकॉग्नाइज करते हैं सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन जो कि क्या किस तरीके से अवेलेबल होता है। जस्ट हमें अगर कभी रेफरेंस चाहिए किसी ऑर्गेनिज्म के बारे में, किसी प्लांट के बारे में, तो then वहाँ से हम जाके क्या है वो रेफरेंसेस को कलेक्ट कर सकते हैं। Then उसके बाद लिखा है it can also be considered as a warehouse of information about plant diversity. ठीक है, तो एक तरीके से एक वेयर हाउस की तरह है, मतलब उसमें काफ़ी सारे इंफॉर्मेशन मिल जाएंगे प्लांट डाइवर्सिटी के, है ना, तो उसको इस तरीके से भी कंसीडर किया जाता है। ऑल रिसर्च और एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो हैं वो क्या करते हैं, वो साइंस के बारे में वहाँ पे पढ़ाते हैं, है ना, बताते हैं, और जो ओन प्लांट स्पीसीज जो हैं स्पेसिमेन है वहाँ पे कलेक्ट करके लोकली वहाँ पे एक तरीके से पढ़ाने का काम करते हैं। They may also have thousand of specimen, और हो सकता है कि उसमें क्या है थाउजेंड ऑफ स्पेसिमेंस भी हो सकते हैं, उससे ज़्यादा हो सकते हैं। And gradually accumulated over time, और वो धीरे धीरे क्या है एक इकट्ठे होते रहते हैं। Which document the flora and one of the more region, क्या है कि उसमें जो डॉक्यूमेंट है उसमें कई सारे जो फ्लोरा हैं, मतलब जो भी प्लांट स्पीसीज हैं उनके क्या है अलग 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 रीजन, एक या एक से अधिक रीजन के आपको वहाँ पे उसके कलेक्शंस मिल जाएंगे। ये जो कलेक्शन है वो प्रिजर्व किए जाते हैं स्पेशली डिजाइन करके, है ना, design cupboard for easy retrieval when needed. ठीक है, तो कपबोर्ड डिजाइन होता है, जस्ट उसमें क्या है आपको कभी भी उसमें से uh, जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने निकालने हैं तो then उसके बाद आप वहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। Then उसके बाद तीसरा जो है क्वेश्चन वो है कीज। तो यहाँ पे हमें कीज को डिफाइन करना है। यहाँ पे कीज जो है ये क्या है, आर्टिफिशियल डिवाइस होता है, है ना। यहाँ पे क्या लिखा है, an arrangement of determination of names and plants included in it. और इसमें जितने भी आपके क्या हैं, मतलब एक तरीके से हमें जो प्लांट्स के नेम्स वगैरह जानने के लिए ना, तो उसमें हम इन सभी टूल्स का यूज करते हैं। बॉटनिकल की जो है उसको हम डिफाइन कैसे करते हैं, defined as a device for easily identifying an unknown plant by a sequence of choices between two or more statements. ठीक है, तो हम किस तरीके से डिफाइन करते हैं, हम इजीली उससे मतलब एक तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं और जो भी अननोन प्लांट है उसको एक तरीके से सीक्वेंस में अपने चॉइस के अकॉर्डिंग, है ना, दो या दो से अधिक स्टेटमेंट में हम उसे रख सकते हैं, ठीक है, डिफाइन कर सकते हैं। Then उसके बाद यहाँ पे क्या है, a key does represent one kind of taxonomic literature, ठीक है। एक की जो होता है ना, जस्ट वो रिप्रेजेंट क्या करता है, एक तरह का टैक्सोनॉमिक लिटरेचर को रिप्रेजेंट करने का काम करता है। इन एडिशन अगर हम बात करें, जैसे कि यहाँ पे लिखा है the use of ten X, है ना, हैंड लेंसेज जो है ये क्या करता है, और अ गुड डाइसेक्शन माइक्रोस्कोप हो गया, या फिर पेयर ऑफ निडल हो गया, या फिर शार्प ऑफ पॉइंटेड फॉर्सेप्स हो गया, या फिर अ सिंगल रेजर ब्लेड हो गया, एंड मिलीमीटर स्केल हो गया, ये सारी चीज़ें रिकमेंड की जाती है अब मतलब आर्टिफिशियल डिवाइस जो है हमारा ये कि इसके यूज़ के लिए। Then उसके बाद यहाँ पे लिखा है the critical observation that a person determining the specimen need the record are, जो एक क्रिटिकल ऑब्जर्वेशन है ना, जो पर्सन क्या करते हैं डिटरमाइन करते हैं ना, तो ये specimen need to record are, क्या क्या चीज़ हम रिकॉर्ड करते हैं किसी भी स्पेसिमेंस के, तो वो कौन से हैबिट को बिलोंग करता है, फाइल फाइलो टैक्सी के बारे में। Then उसके बाद आपका जो शेप हो गया, एपेक्स हो गया, मार्जिन हो गया, वेनेशन ऑफ लीव्स हो गया, या फिर ट्राइकॉम कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया, फ्लोरल फीचर उसके क्या होते हैं, प्लान सेट प्लान सेट ये क्या है, आ, क्या है प्लासेंटेशन, सॉरी प्लेसेंटेशन क्या है उसका, then उसके बाद ओव्यूल नंबर क्या है, है ना, नंबर ऑफ ओव्यूल्स हम फाइंड आउट करते हैं। Then उसके बाद फ्रूट टाइप कैसा है, ये सारी चीज़ों को हम इसकी मदद से हम फाइंड आउट कर पाते हैं। तो ये आपका की हो गया। Then उसके बाद हम आ जाते हैं एनालॉगस ऑर्गन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चारों शायद क्वेश्चन, इसमें से दो ही क्वेश्चन आपको क्या करना था, डिफाइन करना था। मैंने वैसे चारों बता दिया आपको, इनमें से जो भी अच्छा लगे, जो भी अच्छा लगे क्या आपको इन चारों के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन आपका आ सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं एनालॉगस ऑर्गन के बारे में। तो एनालॉगस ऑर्गन के बारे में भी मैंने काफ़ी सर्च करा किताब में, बुक में आपके नहीं थे। आ, वैसे तो आपको एनालॉगस ऑर्गन के बारे में मालूम ही होगा। तो यहाँ पे हम क्या है बॉटनी पढ़ रहे हैं, तो then botany के अकॉर्डिंग ही हमें एनालॉगस ऑर्गन का का डेफिनेशन हमें लिखना है। ऐसा नहीं कि आप एनालॉगस ऑर्गन आप जूलॉजी के अकॉर्डिंग लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, data different in their origin, वो क्या है ऑरिजिन में डिफरेंट होता है, एंड then structure जो होता है वो एग्जीक्यूट कैसा होता है, अ सिमिलर फंक्शन एग्जीक्यूट करता है, ठीक है, कोई दिक्कत। Then इसमें क्या है, टू डिसिमिलर स्पीसीज, मतलब ये सारे किसमें होता है, तो दो डिसिमिलर स्पीसीज में। ऐसा समझिए कि दो स्पीसीज है प्लांट का जो कि बिल्कुल अलग अलग है, उनका जो ऑरिजिन क्या है डिफरेंट ऑरिजिन से बिलोंग करते हैं, लेकिन अगर उसमें जो स्ट्रक्चर जो प्रेजेंट है वो एग्जीक्यूट क्या करता है, सिमिलर फंक्शन को एग्जीक्यूट करता है, ठीक है। हम बात करें account in favour of convergent evolution, अगर हम क्या है कन्वर्जेंट इवोल्यूशन के फेवर में अगर हम कहें, तो यहाँ पे लिखा है the examples of analogous organs दिए रख दे रखे हैं प्लांट्स में। यहाँ पे पटेटो का दे रखा है, पटेटो क्या है स्टेम है, जबकि स्वीट पटेटो आपका क्या है रूट है, लेकिन दोनों के जो स्टोरेज ऑफ फूड है, या मैं बोलूँ स्टोरेज फूड है वो आपका क्या है और वेजिटेटिव प्रोपोगेशन जो है दोनों ही फॉलो करते हैं, ठीक है। वो दोनों ही आपके क्या है स्टोरेज को कैरी कैरी आउट करते हैं और वेजिटेटिव प्रोपोर्शन को भी कैरी आउट करते हैं, ठीक है। स्वीट पोटैटो में भी आप कट करके लगा दें उसके रूट को तो then वो भी ग्रो कर जाता है, स्टेम पोटैटो स्टेम है वो भी ग्रो कर जाता है। तो देख रहे हैं आप स्ट्रक्चर क्या है आपका डिफरेंट है, लेकिन फंक्शंस इसमें क्या है डिफरेंट सिमिलर परफॉर्म किए जा रहे हैं। Then उसके बाद कैक्टस एंड यूफोर्बिया की बात करें, ये दो तरह के स्पीसीज हैं जिसमें आपका जो फोटोसिंथेटिक स्टेम है और इसमें एक में आपका क्या है लीव्स आपका रिड्यूस हो जाता है स्पाइंस में, है ना। तो यानी आपके क्या है दोनों ही आपके फोटोसिंथेसिस को परफॉर्म करेंगे, बट इसमें क्या है स्ट्रक्चर्स डिफरेंट है बट फंक्शंस सेम है। Then उसके बाद हम बात करेंगे फायर आ, क्या है ये फायर फायरसेंथा है, इसको हम फायर थ्रोन भी कहते हैं और बर्बरिस भी है, बर्बरिस के बारे में भी हमने पढ़ा था, बेर, इसको बेरी बेरी भी कहते हैं, बर्बरी भी कहते हैं। तो ये क्या है आपका बोथ have thrones, दोनों ही आपका क्या है थ्रोन होते हैं, जीरोफाइट्स होते हैं ना। For defence put in fire thorn plant, ठीक है। वो जो उनके जो आ, मतलब थ्रोन्स होते हैं, कटीली झाड़ियां जो है ये मतलब ये डिफेंस के लिए यूज करते हैं फॉर फायर, तो इसलिए इसको इसको किसमें फायर थ्रोन प्लांट में। ये जो थ्रोन्स है ये कस्टमाइज करता है स्टेम में, है ना। एंड वाइल बर्बरी जो है वह उसका थ्रोन्स कैसा होता है, मॉडिफाइड लीव्स के फॉर्म में होता है, ठीक है, उसके अंदर लीव्स के फॉर्म में होता है। तो कुछ इसमें आपको पायरसेंथा एंड क्या है पायरसेंथा एंड बर्बरिस में आपको कुछ इस तरीके की सिमिलर डिफरेंट स्ट्रक्चर होने के बावजूद भी आपको कुछ इस तरीके की सिमिलरिटीज मिल जाती है। Then उसमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन अगर हमें ऐड कर दे कुछ, तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, the analogous organ जो है प्लांट में वो क्या होता है, foliage of Apocynaceae and peepal होता है, ठीक है। Then यहाँ पे क्या लिखा है, अपुचुना जो है जिसमें आपको क्या है मॉडिफाइड स्टेम जो है कैसा मिलेगा, wide succulent leaf like structure में मिलेगा एंड परफॉर्म क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस परफॉर्म कर रहा है, है ना। Then उसके बाद यहाँ पे क्या है, one of the common plants is peepal. Peepal जो है एक तरीके से कॉमन प्लांट आपको कहीं भी मिल जाता है, वो परफॉर्म करता है process of photosynthesis. So the both perform the same function, that is why they can be called analogous, ठीक है। तो इसलिए आप समझ सकते हो यहाँ पे यहाँ पे कॉमन पीपल की बात की गई है एंड ऑपर्चुना की बात की गई है, तो ये दोनों ही आपके क्या है प्रोसेस फोटोसिंथेसिस को बिलोंग परफॉर्म करते हैं और बोथ का परफॉर्मेंस जो है एक तरीके से सेम फंक्शन परफॉर्म करता है, इसलिए इसको क्या है एनालॉगस कहते हैं, है ना। तो then आपको क्या है ये चार क्वेश्चन आपका हो जाएगा और आप इन चारों क्वेश्चन में से आपको दो ही क्वेश्चन को परफॉर्म करना है, आपको जो भी अच्छा लगे आप कर सकते हैं, जो भी आपको याद रहे वो आप कर सकते हैं अटेम्प्ट, ठीक है। Then उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं जिसमें हमें क्या करना है, हमें कुछ प्रिंसिपल्स के बारे में लिखने हैं, किसके, बायोनोमियल नोमेनक्लेचर। जब भी हम बायोनोमियल नोमेनक्लेचर करते हैं, बायोनोमियल का मतलब होता है टू नेम्स, है ना, टू दो नाम का जब हम नोमेनक्लेचर यानी नामकरण करते हैं, किसी भी पौधे में भी हो सकता है ये और आपके एनिमल्स में भी होता है, ठीक है। तो अलग अलग संस्थाओं द्वारा आपका क्या है, ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा आपका बॉटनी वाले क्या कहते हैं प्लांट्स का नोमेनक्लेचर करते हैं और जूलॉजी वाले आपके एनिमल्स का नोमेनक्लेचर करते हैं। तो यहाँ पे हम बेसिकली बात कर रहे हैं बॉटनी की, उसके हम नोमेनक्लेचर के प्रिंसिपल्स या मैं बात करूँ रूल्स के बारे में पढ़ेंगे। तो कुछ बेसिक प्रिंसिपल है बायोनोमियल नोमेनक्लेचर को परफॉर्म करने के लिए। यहाँ पे पहला जो रूल दिखा है, यहाँ पे लिखा है डिफरेंट नोमेनक्लेचर सिस्टम जो है वो डिपेंडेंट होते हैं एक दूसरे पे, है ना। एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे लिखा है कॉरिडेलिस लिखा है। कॉरिडेलिस जो होता है आपका जेनेरिक नेम होता है किसी प्लांट का, है ना। अब फैमिली यहाँ पे दे रखा है फ्यूमरेसिया, ठीक है। फ्यूमरेसिया फैमिली से जो कॉरिडेलिस बिलोंग करता है इसका ये जेनेरिक नेम है। और ये कॉरिडेलिस जो है ये also the name of a genus, और ये आपके जीनस का भी नेम होता है किसके, इंसेक्ट्स में, ठीक है, in the order of Megalopetra, ठीक है। मेगलोपेट्रा जो इंसेक्ट है, मतलब इस ऑर्डर से जो बिलोंग करने वाला इंसेक्ट है, इसमें भी आपका क्या है कॉरिडेलिस इनका जीनस होता है। सिमिलरली अगर हम बात करें, ये क्या लिखा है, सैक्रोपिया। सैक्रोपिया जो है ये ये यूज किया जाता है जीनस किसके, सोई मोथ। मोथ क्या होते हैं, वही आपके सिल्क वर्म वाले जो मोथ होते हैं ना, तो उसी उसी की बात की है। सोई मोथ जो है ये as well as generic name भी होता है किसके, वीडी ट्रॉपिकल ट्री का, ठीक है, फैमिली सैक्रोपिएसिया। यानी आपको क्या है, काफी ज्यादा आपको क्या है कॉमन सिमिलरिटीज आपको एनिमल और प्लांट्स में मिल जाएगी उसके जेनेरिक नेम के अकॉर्डिंग। यहाँ पे फर्दर यहाँ पे पायरिस लिखा है, ये पायरिस जो है यूज किया जाता है जेनेरिक नेम किसके लिए, कैबेज के लिए, कैबेज बटरफ्लाई के लिए, है ना। तो ये आपका क्या है, as well as sir belong to family इरे इरेकेसिया, ठीक है, इरेकेसिया में बिलोंग करते हैं family. Although the permissible is the code, it is not desirable employ the same name. ये जो परमिसिबल जो है ये क्या है, जस्ट अ कोड, मतलब ये कोड के फॉर्म में होता है, ये जस्ट एक तरीके से सब पे सभी स्पीसीज के मतलब जो है डिजायरेबल जरूरी नहीं है कि अगर हम करें, है ना, कि एक ही ऑर्गेनिज्म है सेम स्पीसीज का हमारा एक ही इस तरीके से आपका जीनस प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो for different kind of organism of the status to different system, ठीक है, अलग अलग जो प्रकार के आपके ऑर्गेनिज्म होते हैं उसके अलग अलग सेम स्टेटस हो सकते हैं, ठीक है, ऑफ टू डिफरेंट सिस्टम, ठीक है, दो अलग अलग सिस्टम के। यहाँ पे लिखा है this might constitute an obstacles to interdisciplinary understanding, ठीक है, एक तरीके से ये क्या क्या कंस्टिट्यूट करके रखता है, रख सकता है, ये एक जो ऑब्स्टिकल है, एक तरीके से एक बैरियर है ना टू इंटर डिसिप्लिनरी अंडरस्टैंडिंग में। Then बात करें सेकंड पॉइंट जो है, इसमें लिखा है within each code of nomenclature, प्रत्येक जो कोड होते हैं नोमेनक्लेचर के, है ना, taxon with a particular definition, position and rank can bear only one correct name except in usual unusual and specific cases, ठीक है। इसमें आपका क्या है, कोई भी जो स्पीसीज है कोड ऑफ नोमेनक्लेचर वो टैक्सोन अलग अलग क्या है टैक्सोन कैरी करता है, पर्टिकुलर डेफिनेशन होता है उसका, पोजीशन कैरी करता है, जस्ट रैंक भी वो कैरी करता है, है ना। तो ये उसका एक करेक्ट नेम जो है एक्सेप्ट क्या हो सकता है, एक्सेप्ट इन अनयूजुअल, अनयूजुअल भी हो सकता है स्पेसिफाइड केसेस में, है ना, ठीक है। तो यहाँ पे तीसरा जो है आपका, यहाँ पे लिखा है no two taxa may bear the same name, ठीक है। कोई भी दो टैक्सा क्या है, एक एक नेम उनका नहीं हो सकता, सेम नेम नहीं हो सकता उसका। Then चौथा हम देखेंगे साइंटिफिक नेम जो है किसी भी टैक्सा का वो ट्रीट करता है as a Latin names regarded of their, ये क्या है डेरिवेशन, क्या है साइंटिफिक नेम क्या है किसी भी टैक्सा का वो ट्रीट कैसे करता है लैटिन नेम की तरह, है ना, जो कि रिगार्डलेस होता है ऑफ their derivation के, है ना। तो पांचवा जो हमारा पॉइंट है यहाँ पे लिखा है private priority of publications determine the correct uses of name, ठीक है। जो ये प्रायोरिटी है पब्लिकेशन की वो डिटरमाइन करता है करेक्ट यूजेस ऑफ नेम का, ठीक है। एंड उसके बाद for the categories of order and lower categories the application of name of the taxa is based on nomenclature only the types, ठीक है। तो बहुत सारे टाइप्स होते हैं, आप जाके बुक्स में आप टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, मोनोफाइलेटिक और भी बहुत सारे होते हैं, तो उन टाइप्स के बारे में जाएंगे पढ़ेंगे एक बार, ठीक है, मे बी वो इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। तो इसमें लिखा है कि for the categories of order हो गया, लोअर कैटेगरीज हो गया, है ना। तो ये जो एप्लीकेशन है नेम का किसी भी टैक्सा के लिए वो बेस्ड किस पे होते हैं, नॉमेनक्लेचर टाइप्स पे होते हैं। अभी टाइप्स क्या होता है इसके बारे में आप जानेंगे, टाइप्स के बारे में एक बार आप देख लेंगे, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। सारे टाइप्स के बारे में आप जितने भी नंबर ऑफ टाइप्स है उसके बारे में जानेंगे एंड टाइप्स के बारे आना चाहिए आपको। Then ये जो आपका क्वेश्चन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मे बी ये रिपीट हो जाए, मैं आपको बताते चल रहा हूँ। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के प्रिंसिपल के बारे में यहाँ पे पूछ लिया तो मे भी हो सकता है बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के बारे में ही पूछ ले, ठीक है। तो आपको डिफाइन करना है क्योंकि ये पांच नंबर का क्वेश्चन है, तो बिल्कुल आपको ब्रॉडली अच्छे से डिफाइन करके साफ साफ लिखना है। Then उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका यहाँ तीसरा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि why discuss why selection of taxonomic character जो है is most important criterion for any classification system. तो ये इसमें डिस्कस करना है, बताना है कि जो क्लासिक मतलब जो टैक्सोनॉमिक कैरेक्टर जो होता है वो क्यों, सिलेक्शन ऑफ टैक्सोनॉमिक कैरेक्टर होता है वो क्यों जरूरी होता है, is the most important criteria, मतलब आ, क्यों होता है ये most important criterion for any classification system के लिए, है ना। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, तो इसको आपको डिफाइन करना है। पांच नंबर का है, बहुत छोटा सा मैंने लिखा है, आपने भी इसके बारे में अच्छे से सर्च करना है डिटेल में आपको पूरा एकदम, क्योंकि इसको ब्रॉडली लिखना आना चाहिए। इसको यहाँ पे लिखा है करेक्टर सिलेक्शन की बात करें तो यहाँ पे जो सिलेक्शन ऑफ ओटीयूज, ओटीयूज क्या होता है मैं सबसे पहले आपको ओटीयू बता दूं। यहाँ पे ये जो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी जो हम पढ़ते हैं, है ना, दो टाइप की टैक्सोनॉमी होते हैं, एक न्यूमेरिकल होता है एक और होता है, मेरे को याद नहीं आ रहा। तो आपके दो तरह के टैक्सोनॉमी होते हैं। यहाँ पे बात करें the basic unit of study जो है, जिसको हम ऑपरेशनल टैक्सोनॉमिक यूनिट कहते हैं, उसी को हम ओटीयू कहते हैं। क्या है, अगर हम किसी यूनिट को, टैक्सोनॉमिकल यूनिट को हम पढ़ रहे हैं, बेसिक यूनिट को, तो वो हम ऑपरेशनल टैक्सोनॉमिक यूनिट में ही पढ़ते हैं, ओटीयू में। दस the OTU क्या है, can be an individual plant if the taxonomist studying A single population of a plant to find the range of variation of characteristics. यहाँ पे लिखा है जो O T U को हम क्या कर सकते हैं किसी इंडिविजुअल प्लांट्स के बारे में जानने के लिए, है ना, can be and the taxonomies जो स्टडीइंग करते हैं ना सिंगल पॉपुलेशन को किसी भी प्लांट के, to find out the range of variation, यानी उसमें जो आ, क्या है करेक्टर है उसके करेक्टर में क्या है रेंज ऑफ वेरिएशन ला सकें, तो इन सारी चीज़ों का O T Us का यूज़ किया जाता है। तो then आप O T Us के बारे में आप समझ चुके हैं। तो then यहाँ पे देखिए आफ्टर सेलेक्टिंग the O T Us, यानी एक अपने सिंगल क्या है प्लांट को हमने एक तरीके से सर्च कर लिया, then जरूरी क्या है, it is necessary to select the character. अब जरूरी है कि उसके हम करेक्टर्स को सेलेक्ट करें which they are to be classified, जिससे कि हम क्या कर सकें उसको क्लासीफाई कर सकें। बाय एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस के according you will learn that the character characters जो है which vary greatly among the O T Us, uh, clearly more useful in numerical taxonomy। इसमें लिखा है कि जो आपका ग्रेटली um, होता है एक तरीके से, मतलब वेराई मतलब काफ़ी ज़्यादा उसमें वेरिएशन होता है ना ये O T Us में, है ना, जो कि क्लियरली आपका मोर यूजफुल होता है न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में, है ना। We note that many characters जो है as possible may be use. इसमें जो क्या है बहुत सारे जो कैरेक्टर्स हैं वो क्या हो सकते हैं यूज पॉसिबल पॉसिबली वो हम क्या कर सकते हैं उसका यूज कर सकते हैं, है ना। Preferably a minimum sixty-two, generally eighty to hundred or more characters are needed to produce a fairly stable and reliable reliable classification। यहाँ पे लिखा है अगर हम प्रेफरली बात करें मिनिमम आपका कितना होना चाहिए होना चाहिए सिक्सटी होना चाहिए। जनरली अगर हम बात करें जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं उसके कैरेक्टरिस्टिक के बेसिस पे तो आपका हंड्रेड एटी टू हंड्रेड के बिटवीन आपका करेक्टर होना चाहिए, ठीक है। ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होता है एक तरीके से हम प्रोड्यूस कर सके एक फेयरली स्टेबल और रिलायबल क्लासिफिकेशन के लिए, ठीक है, कि उसमें क्या हो सके फ्यूचर में कभी ऐसा चेंजेस आपको देखने को ना मिले उसमें लैक ऑफ इंफॉर्मेशन या बोलो लैक ऑफ करेक्टर के कारण, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जरूरी होती है। Then selected character जो है have then to be coded, उसको क्या है हम उसको कोड कर देते हैं, कोडिंग कर देते हैं। Then उसके बाद उसको हम कुछ सिंबल या मार्क में भी एक तरीके से दे देते हैं। तो यही सारा आपका होता है taxonomic characters in the most criterion for any classification system में, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन आपका पांच नंबर का होगा, आप इसको अच्छे से डिफाइन करेंगे, मैंने इतना बता दिया। Then उसके बाद हम आ जाते हैं तीसरे का ही दूसरा क्वेश्चन है, बी क्वेश्चन है। क्वेश्चन बी में इसमें कह रहा है डिफ्रेंशिएट करना है किसको, साइटोटैक्सोनॉमी और कीमोटैक्सोनॉमी के में डिफरेंस लिखना है। यहाँ पे पांच नंबर का है। तो यहाँ पे मैंने क्या करा है, यहाँ पे मैंने एक बार साइटोटैक्सोनॉमी के बारे में लिख दिया, एक कीमोटैक्सोनॉमी के बारे में लिख दिया, ठीक है। आप चाहे तो ब्रैकेट में उनके क्या है लाइन में कर करके भी आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, इस तरीके से भी कर सकते हैं आप। तो साइटोलॉजी जो है एक तरीके से साइटोटैक्सोनॉमी और साइटोलॉजी, पहले साइटोलॉजी से मैंने स्टार्ट करा इसे। तो साइटोलॉजी का यूज किया जाता है मॉर्फोलॉजी या फिजियोलॉजी ऑफ सेल्स के बारे में जाने के, यानी जो साइटोटैक्सोनॉमी किससे रिलेट करता है, जो भी हम सेल्स के बारे में जानते हैं उसके मॉर्फोलॉजी या फिजियोलॉजी के बारे में जानते हैं, वो जस्ट आपका साइटोटैक्सोनॉमी में ही हम करते हैं, साइटोलॉजी में करते हैं। तो साइटोलॉजी स्टडी हो गया, साइटोटैक्सोनॉमी आपका नेमिंग हो गया, सेल्स uh, के बेसिस पे जानते हैं जब हम नेमिंग करते हैं किसी ऑर्गेनिज्म। तो जो इन्फॉर्मेशन है अबाउट the chromosome number हो गया, शेप हो गया, पेयरिंग और एटमियोसिस हो गया, ये आपका क्लासिफिकेशन पर्पस के लिए यूज होता है, ठीक है। यानी जब हम क्लासीफाई करते हैं तो साइटोलॉजी का एक तरीके से बहुत बड़ा रोल होता है। Then cytotaxonomy जो रेफर करता है यूज ऑफ क्रोमोसोम नंबर, इस तरीके से साइटोटैक्सोनॉमी जो है आपका कैसे यूज होता है, क्रोमोसोम नंबर के लिए, मॉर्फोलॉजी के लिए एंड प्लोइडी लेवल के लिए, प्लोइडी टाइप के लिए, क्रोमोसोम एब्रीवेशन के लिए, एज that of classification के लिए, ठीक है। साइटोजेनेटिक्स क्या है, इंक्लूड करता है those studies dealing with observation of chromosome pairing और बिहेवियरल मेयोसिस, ठीक है। साइटोजेनेटिक्स क्या करता है, जो आपका स्टडी होता है जिसमें हम डील करते हैं, है ना, ऑब्जर्वेशन की आपका जो हम क्रोमोसोम्स को पेयर करते हैं और किस तरीके से बिहेवियर करता है एट मेयोसिस में, तो कुछ इस तरीके से साइटोटैक्सोनॉमी हो गया। एंड उसके बाद कीमोटैक्सोनॉमी जो साइंस होता है वो जस्ट हम केमिकल के इंफॉर्मेशन को जानने के लिए करते हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा है as a character for taxonomic purposes, ये भी आपका क्या है, केमिकल टैक्सोनॉमी जो है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका क्या है एक करेक्टर है, इंफॉर्मेशन कैरी करके रखता है जो कि हम टैक्सोनॉमिक पर्पसेस के लिए यूज करते हैं। बिफोर we analysis, हमें एनालिसिस करने से पहले बात करें, ये जो मॉडर्न ट्रेंड जो है होता है आजकल जो हम यूज़ करते हैं प्लांट टैक्सोनॉमी में, वो भी आपका कीमोटैक्सोनॉमी एक खासकर हिस्सा है। Let us for a moment think, हम क्या कुछ समय के लिए सोचते हैं कि क्या है जो डिफरेंट काइंड ऑफ जो प्लांट्स है जो हम अपने डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, जैसे कि हम कभी चाय या कॉफ़ी पी रहे होते हैं ना, तो उसको हम क्या कैसे अप्रिशिएट करते हैं, उसका फ्लेवर हो गया या एरोमा हो गया है ना, स्वाद हो गया एंड उसका जो महक हो गया है ना, उससे हम क्या है डिफ्रेंशिएट कर देते हैं उसको उसके डिफरेंट डिफरेंट करेक्टर पे, ठीक है। आपको कॉफ़ी का स्मेल अलग आएगा, चाय का स्मेल अलग आएगा, कॉफ़ी का टेस्ट अलग आएगा, चाय का टेस्ट अलग आएगा। तो एरोमा और फ्लेवर से हमने किस तरीके से हमने उसे डिफ्रेंशिएट करा। एंड then उसमें क्या है, similarly when we eat fruit, जब हम क्या है फ्रूट को ईट करते हैं, जैसे कि आपका मैंगो हो गया, बनाना हो गया, एप्पल हो गया, है ना, तो हम देखते हैं कि उसके सारे सभी फ्रूट्स के अलग अलग टेस्ट होते हैं। तो ये जो डिफरेंसेस होते हैं ये आपके केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स जो उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं उसी के कारण इन फूड्स में क्या आता है, टेस्ट आता है। तो यहाँ पे लिखा है this form the basis of chemotaxonomy. Just ये क्या होता है, बेस बेस होता है कीमोटैक्सोनॉमी का, वेयर the chemical feature और chemical constituent serve as the evidence of taxonomy, ठीक है। इसमें जो केमिकल कंस्टिट्यूएंट होते हैं एंड जो एविडेंस फॉर the taxonomy, मतलब केमिकल फीचर होते हैं, एक तरीके से ये एविडेंस की तरह यूज किए जाते हैं टैक्सोनॉमी में। तो then इस तरीके से आपको डिफाइन करना है, आप इस तरीके से पूरा डिफाइन कर देते हैं तो then आपको पांच नंबर इसके भी मिल जाएंगे। Then उसके बाद हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव में यहाँ पे लिखा है शॉर्ट नोट्स बनाने हैं यहाँ पे any two of the following, ठीक है। एक क्वेश्चन आपका पांच नंबर का होने वाला है, दो क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करने हैं। यहाँ पे मैकेनिज्म ऑफ स्पेसिएशन के बारे में लिखना है, ठीक है। तो ये भी मैंने काफी सर्च करा बुक में, पता नहीं मेरे को मिला नहीं, मे बी बुक में होगा ये। तो स्पेशिएशन जो है आपका ये क्या है, लार्जेस्ट लार्जली अगर हम इसको कहें तो इसको स्पेकुलेशन भी हम कहते हैं, टू डेकेड्स एगो, ठीक है, दो दशक पहले हम इसको स्पेकुलेशन भी कहते थे, एक तरीके से अनुमान लगाना, है ना, स्पेकुलेशन का मतलब अनुमान ही लगाना होता है ना। Then क्या है, at least with respect to a detailed and comprehensive mechanistic understanding of the origin of new species. एक तरीके से ये क्या है, ये किसके रिस्पेक्ट में है, ये एक डिटेल्ड और कॉम्प्रहेंसिव मैकेनिस्टिक जो अंडरस्टैंडिंग है, है ना, किसी भी ओरिजिन, ये मतलब किसी भी न्यू स्पीसीज के ओरिजिन के लिए हम इसका यूज करते हैं, ठीक है, स्पेकुलेशन लगाते हैं, स्पेसिएशन करते हैं। तो यहाँ पे लिखा है despite elegant classical work examining the genetic basis of interspecific differences and reproductive isolation and complementary studies of the ecological factor and contribute the divergence. इसमें क्या लिखा है, एलिगेंट क्लासिक क्लासिकल जो वर्क है ये, है ना, जिसमें हम एग्जामिन करने के लिए करते हैं किसके, उसके जेनेटिक बेसिस पे, है ना, इंटरस्पेसिफिक डिफरेंसेस के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, जैसे कि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन भी हो गया। क्या है कि दो स्पीसीज जब आ, आ, किसी फिजिकल बैरियर के कारण वो अलग अलग होती है तो उसमें रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन आ जाता है, है ना, और एक न्यू स्पीसीज का फॉर्मेशन हो जाता है। तो ये क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री स्टडीज जो है इकोलॉजिकल फैक्टर्स के, है ना, जो कि एक तरीके से कंट्रीब्यूट करता है क्या, स्पीसीज के डाइवर्जेंस में, है ना, एक डाइवर्ज करने का काम करता है, एक तरीके से आ, उनका जो पाथ है डाइवर्ज करने का काम करता है। तो then इसमें क्या है, स्पेशिएशन जो है, रिसर्चर जो है वो क्या है, lacked the tools dissect the specific forces, traits and genes involve, ठीक है। और मतलब एक तरीके से क्या होता है, उनके पास प्रॉपर टूल नहीं होते हैं ना, एक तरीके से स्पेसिफिक मतलब ट्रेट्स के बारे में जानने के लिए, तो मतलब इसमें काफ़ी सारे ये सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती है, specific forces, traits and genes involve होते हैं। Thanks to recent advancement in molecular biology, जैसे कि अभी आपके हमारे यहाँ क्या है, मॉलिकुलर बायोलॉजी में काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट देखने को मिलता है, जिससे कि हम जीनोमिक सीक्वेंसिंग कर पाते हैं, है ना। क्योंकि पहले क्या होता था, आपका आपके रिसर्चर्स क्या थे, टूल्स की कमी के होने के कारण वो इस चीज़ों को एक तरीके से नहीं अप्लाई कर पाते थे, नहीं पता कर पाते थे। अब मॉलिकुलर बायोलॉजी एडवांस हो गया तो then उसके बाद हम क्या है, जीनोमिक सीक्वेंस करके, है ना, उसके बारे में डिटेल स्टडी एक तरीके से स्पेसिएशन निकाल लेते हैं। Becoming feasible in many animal, कई सारे जो एनिमल है उसमें फिजिबल भी होता है एंड प्लांट ग्रुप में, है ना। इनफैक्ट अगर हम बात करें dozens of speculation genes responsible for reproductive isolation, बहुत सारे जो आपके क्या है दर्जन भर आपके स्पेकुलेशन सॉरी स्पेशिएशन जीन्स जो हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन के लिए बिटवीन सिबलिंग्स स्पीसीज, ठीक है, सिबलिंग स्पीसीज में, में भी। यहाँ पे लिखा है have been identified at the molecular level, इसको हमने क्या है, जस्ट हमने इसको आइडेंटिफाई किस पे करा, मॉलिकुलर लेवल पे आइडेंटिफाई किया है। फर्दर जेनेटिक चेंजेस जो है leading to morphological differentiation, further क्या है उसमें जो जेनेटिक चेंजेस लीड किसको करता है, जस्ट मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंशिएशन हो गया, and among related species have been inadequate elucidated and supported by the phylogenetic analysis at the high resolution, ठीक है, जो भी उसके जो पूर्वज वाले मतलब जो है, जो इनके एंसेस्टर है उसके बारे में हम क्या करते हैं, काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस करते हैं हाई रेजोल्यूशन के साथ, है ना। हम एडवांस क्या कहते हैं टूल्स का यूज करके। यहाँ पे लिखा है we invited the investigators to contribute both original researches and review articles that would stimulate the continuing the effort the understanding of speculation and species species difference from all, all perspective। यहाँ पे क्या लिखा है, हम इनवाइट करते हैं इन्वेस्टिगेटर्स को जो कि इन्वेस्ट करते हैं ना, आ, तो then यहाँ पे क्या है, कंट्रीब्यूट करते हैं both original researches and review the articles, ठीक है, ओरिजिनल रिसर्चर्स हो गए एंड जो आर्टिकल्स है उनको भी रिव्यू करने का काम है, और एक तरीके से स्टिमुलेट करते हैं, कंटिन्यू करते हैं एफर्ट को, है ना, कि अंडरस्टैंड कर पाएँ, है ना, स्पेसिएशन कर पाएँ किसी भी जो और स्पीसीज जो डिफरेंसेस हैं उन डिफ्रेंसिएशन कर पाएँ, है ना, फ्रॉम ऑल पर्सपेक्टिव, हर पर्सपेक्टिव से, not only the genetic mechanism, सिर्फ जेनेटिक मैकेनिज्म के थ्रू नहीं, but also the ecological and evolutionary causes के कारण भी जो स्पेसिएशन होते हैं उसके बारे में। तो ये पूरा का पूरा मैकेनिज्म ऑफ स्पेसिएशन था, आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। आपको अगर ये चीज़ें अच्छे से नहीं क्लियर है तो then आप दूसरे क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। Then यहाँ पे आपका इंडस्ट्रियल मेलानिज्म है। इंडस्ट्रियल मेलानिज्म जो है आपका यहाँ पे डिफाइन किया गया है, डिस्क्राइब क्या करता है, how some animal change colour in reaction to pollution reduce environmental changes. क्या होता है कि ये इंडस्ट्रियल मेलानिज्म जो है वो डिस्क्राइब क्या करता है कि किस तरीके से जो कुछ एनिमल होते हैं वो चेंज करते हैं अपना कलर, है ना। जैसे कि पॉल्यूशन क्या होता है, इंड्यूस जो एनवायरनमेंट जो चेंजेस है, है ना, जस्ट उससे उसका क्या होता है, कलर चेंज हो जाता है। बहुत सारे लाइक एंड एल्गी भी आपके क्या होते हैं, कलर चेंज करते हैं, है ना। तो ये आपका क्या है, ये इंडस्ट्रियल मेलानिज्म में आता है, डिस्क्राइब करता है। इंडस्ट्रियल मेलानिज्म जो है एक एवोल्यूशनरी रिएक्शन है, है ना, to a changing of environment. जिस तरीके से एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है तो जस्ट ये क्या है, एक एवोल्यूशनरी रिएक्शन है। Even though the cause was not immediately apparent. ये क्या होता है, ऐसा नहीं है कि ये तुरंत ये चीज़ हो जाने वाला है, है ना। डार्विन हाइपोथेसिस जो है वो डेट क्या कहता है, वो evolution happen through natural selection in his book. जो एवोल्यूशन जो है वो किस तरीके से होता है, नेचुरल सिलेक्शन के ही थ्रू होता है। उसके जो उनकी जो किताब है उनमें लिखा है on the origin of species, है ना। Modification and changes in characteristic जो है, मॉडिफिकेशन जो होता है या मैं बोलूँ चेंजेस जो देखने को मिलता है कैरेक्टरिस्टिक में, है ना, तो वो अलाउ करता है सम स्पीसीज को to quickly adapt to shifting environment, ठीक है। जिस तरीके से एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है, है ना, तो जस्ट वो उसमें मॉडिफिकेशन होना उसके कैरेक्टर्स में, जस्ट उसको एक तरह से क्विकली एडेप्टेशन प्रोवाइड कराता है ना, कि वो शिफ्ट कर सके। वो जो एनवायरनमेंट है, जो अब का जो एनवायरनमेंट हो चुका है वो थोड़ा सा डिफरेंट है पहले के एनवायरनमेंट, तो उसमें क्या है शिफ्ट करने में यूज़ होता है। तो ये इस प्रोसेस में आ, मतलब ये सारे फिनोमेना देखने को मिलते हैं। यहाँ पे लिखा है मैन मेड इन्फ्लुएंसेस भी हो गए, जैसे कि कलर चेंजेस जो है होता है न्यूमरस स्पीसीज में आपको क्या है मैन मेड इन्फ्लुएंसेस के कारण होता है। इसमें लिखा है which is known as industrial melanism, इसलिए इसको इंडस्ट्रियल मेलानिज्म। इसको अगर हम दूसरे शब्द में अगर इसको हम डिफाइन करना चाहें तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे, मैन मेड जो इन्फ्लुएंस, जो मैन अपने मैन मेड इन्फ्लुएंस जो होता है, मतलब जो भी मानव है, मानव द्वारा जो निर्मित जो इन्फ्लुएंस है वो कलर चेंजेस का भी कारण बनता है। ये आपका क्या कहलाएगा, इंडस्ट्रियल मेलानिज्म कहलाएगा। यहाँ पे लिखा है with the arrival of the industrial revolution, जिस तरीके से आपका इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, काफ़ी सारे क्या है कार्बन का उत्सर्जन, एक तरीके से कार्बन एमिट होने लगा है ना एनवायरनमेंट में, है ना, पॉल्यूशन होने लगा। तो यहाँ पे लिखा है numerous places in North America, बहुत सारे जो प्लेसेज है नॉर्थ अमेरिका और यूरोप में, वहाँ पे आपका क्या है वो ब्लैक होने लगा, ब्लैक होने लगा, turn black as a result of carbon coating, ठीक है। उनके ऊपर क्या है कार्बन कोटिंग सी चढ़ने लगी तो वो ब्लैक सा होने लगा वहाँ पे बहुत सारे। Then उसके बाद क्या है, species that relied on camouflage, उसको हम क्या है एक तरीके से मतलब किस पे रिलाई करते हैं वो कैमोफ्लेज पे, है ना, टू अवॉइड प्रीडेटर, एक तरीके से प्रीडेटर को अवॉइड करते हैं। Either adapted or went extinct the condition change, ठीक है। वो क्या करते हैं, अगर देखिए क्या होता है कि अगर वो क्या है अडेप्ट नहीं करें तो वो क्या है वो एक तरीके से विलुप्त हो जाएंगे, ठीक है। कंडीशन के चेंज होने पे वो क्या हो जाएंगे, वो विलुप्त हो जाएंगे। यहाँ पे इधर इंडस्ट्रियल मेलानिज्म जो है वो माइक्रो इवोल्यूशन है, है ना। क्या है आपके जो आसपास के जो पर्यावरण है, इन्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग जो चेंज होता है स्पीसीज में वो क्या कहलाता है, माइक्रो इवोल्यूशन कहलाता है। That occurs as a result of species changes, ठीक है। वो कैसे मतलब किसका रिजल्ट होता है, तो उसमें क्या है जस्ट स्पीसीज में जो चेंजेस आता है जस्ट वही आपका माइक्रो इवोल्यूशन है। It's a situation in which the arthropod develop melanism to adapt the high amount of pollution in industrial areas. कुछ आपके जो ऑर्थोपॉड्स हैं वो डेवलप कर चुके हैं ये इस मेलानिज्म को कि वो अडेप्ट कर पाएँ हाई अमाउंट ऑफ पॉल्यूशन में भी, वो क्या कर सके इंडस्ट्रियल एरियाज में भी सर्वाइव कर सकें। जैसे कि आपके बहुत सारे मच्छर होते हैं, हम क्या है कि वो जो धुआं करने वाला कॉयल या फिर अगरबत्ती से जला देते हैं, then उसको क्या असर नहीं पड़ता, तो वो क्या है जस्ट एडेप्टेशन है, मेलानिज्म है, है ना। तो वो भी जस्ट मैंने एग्जाम्पल दिया है। Such as soot deposit and sulphur dioxide, जो आपका सूट डिपॉजिट क्या करता है सल्फर डाइऑक्साइड गैसेस को। Such organism dark colouring helps them blend in better in their surrounding, ठीक है। तो ये सारा जो आपका जो यहाँ पे लिखा पड़ा है ये जस्ट आपको इंडस्ट्रियल मेलानिज्म में देखने को मिलता है। तो then आपने ये जो दो कर लिया है तो then आपको तीसरा करने की जरूरत नहीं है, इसमें से आपको दो ही अटेम्प्ट करना था, लेकिन मैं यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ। यहाँ पे जियोलॉजिकल रिकॉर्ड को डिफाइन करना था, किसको, जियोलॉजिकल रिकॉर्ड, ठीक है। तो यहाँ जियोलॉजिकल रिकॉर्ड को देख रहे हैं तो ये जो जियोलॉजिकल जो रिकॉर्ड होता है वो क्या होता है, हिस्ट्री ऑफ अर्थ होता है, जिसमें आपके क्या है जो रॉक्स होते हैं ना, रॉक्स जो कि एक तरीके से क्रस्ट का निर्माण करते हैं, क्रस्ट जो सबसे आउटर लेयर होता है वो होता है क्रस्ट, ठीक है। तो ये जो क्रस्ट का बनाते हैं तो ये जो आपके क्या है rock have been formed and wearing away since earth first started to form. ठीक है, यहाँ पे लिखा है रॉक जो है वो कब बनने स्टार्ट हुए, जब क्या है आपका जो अर्थ है सबसे पहले इनको क्या है फॉर्म करना स्टार्ट कर दिया था, क्रिएट करना स्टार्ट कर दिया था, सेडिमेंट को इकट्ठा करने लगा था, एक्यूमुलेट करने लगा था लेयर के फॉर्म में, है ना, रॉक्स को। इसको हम क्या कहते हैं, स्ट्रेटा कहते हैं। The way this strata are arranged, क्या है जो एक तरीके से जो वे है जिसमें क्या होता है कई सारे स्ट्रेटा, कई सारे लेयर्स जो हैं रॉक्स के अरेंज होते हैं, और जो फॉसिल्स होते हैं वो क्या है, in them give scientist clues. Fossils क्या है, जस्ट साइंटिस्ट उनका क्लूज की तरह यूज करते हैं, है ना, about what earth was like billion of year ago. ठीक है, उसको हम क्या है एक तरीके से अर्थ के एज को एज को भी जानने के के लिए भी यूज़ कर लेते हैं कभी कभी, है ना, कि इससे हमें ये भी पता चलता है कि इन क्लूज के से कि जो अर्थ है वो बिलियन ईयर एगो पुराना है। Then यहाँ पे क्या है, ये सब एग्जामिन करने के बाद जो प्रोग्रेस जो है of geology, human touch upon the major breakthrough that allow the scientist to able to read the geologic record. Human क्या है जस्ट उसे टच कर चुका है, जहाँ पे एक तरीके से मेजर ब्रेक थ्रू आ चुका है, है ना, जो कि अलाउ करता है साइंटिस्ट को, है ना, साइंटिस्ट एबल हो चुके हैं कि वो एक तरीके से रीड कर सके अर्थ के जियोलॉजिकल रिकॉर्ड के बारे में। जो जियोलॉजिक हिस्ट्री होती है किसी भी प्लेनेट की, है ना, वो जस्ट वहाँ पे एवोल्यूशन के बारे में बताती है, अर्लीस्ट ब्रेक थ्रू के बारे में बताती है, was the earth eighteen century realization, है ना, ये सारी चीज़ें क्या एटीन सेंचुरी में देखने को मिली, है ना। That was something to be learn about the obvious relationship one type of rock and to another. ठीक है, एक तरीके से हमें ये जानने को मिला कि जो रिलेशनशिप है एक रॉक, एक टाइप के रॉक और दूसरे टाइप के रॉक के बिटवीन, वो हम क्या है एक तरीके से लर्न करने लायक हो चुके थे। एंड यहाँ क्या लिखा है, called the law of superposition, और इसे हम क्या कहते हैं, लॉ ऑफ सुपरपोजिशन भी कहते हैं। तो जस्ट आपको क्या है जियोलॉजिकल रिकॉर्ड को डिफाइन करना है, तो जितना आप बड़ा करके लिख सकते हो आप उतना लिखोगे। आइडिया जो है ये स्टेटेड किन के द्वारा है, that is an मतलब ये जो आइडिया स्टेट क्या बताता है, जो undisturbed section of sedimentary rock है, यानी वैसे सेडिमेंट्री रॉक जिनको अभी तक हमने टच नहीं करा है ना, यूज नहीं करा है, फॉर्म्ड इन लेयर्स, ये क्या है लेयर्स के फॉर्म में या स्ट्रेटा के फॉर्म में, है ना, बाय वेदरिंग और इरोजन, है ना, काफी ज्यादा वेदरिंग और इरोजन हुआ है इनमें। तो ये जो ईच लेयर जो है आपके older than one above it is and younger than one below it. ठीक है, आपके जितने नीचे चले जाओगे, है ना, वहां पे क्या है एक के नीचे एक क्या है आपका नीचे ओल्डर मिलता जाएगा, एंड then उसके ऊपर की बात करें तो आपके यंगर सेडिमेंट्री रॉक्स प्रेजेंट मिल जाएंगे। ठीक है, तो जो सिंपल सी बात है, जो ऊपर में बने वो ज़्यादा यंगर होंगे एज कंपेयर then नीचे वाले। Then यहाँ क्या है, all those although this seems fairly simple and obvious today, और जो कि आपका क्या है ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल भी है और आसान भी है इस चीज़ को पता करना। It was major breakthrough is being able to start date of age of earth. ठीक है, एक तरीके से जब हमारे लिए ब्रेक थ्रू कब साबित हुआ ये, जब हम क्या है एक तरीके से अर्थ की एजिंग, है ना, कार्बन डेटिंग कर पाने लगे, तो then ये हमारे लिए एक तरीके से ब्रेक थ्रू होके बन के उभरा। Then उसके बाद यहाँ पे एक क्वेश्चन और है, यहाँ पे एक क्वेश्चन मिस हुआ क्या, एक क्वेश्चन नहीं, ठीक है। Then इसके बाद यहाँ पे सिक्स्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। यहाँ पे डिस्क्राइब करना है हमें साइटोलॉजिकल अप्रोच के बारे में टैक्सोनॉमी में। तो ये वाला मैंने ज़्यादा बड़ा नहीं लिखा, इसके बारे में काफ़ी मैंने सर्च करा, मतलब बुक में है, इसको अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बड़ा है। तो यहाँ पे मैंने कुछ कॉमन पॉइंट्स लिखे हैं, आपको इसी को क्या है जस्ट डिफाइन करना है। आप इसको डिटेल में और भी लिख सकते हैं, डिटेल में नहीं कह रहा, मतलब थोड़ा सा ब्रॉड करके आप लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्या है, डिटेल में मैंने लिखा है साइटोटॉक्सोनॉमी जो आपका डिसिप्लिन होता है है ना टैक्सोनॉमी में, जो कि क्या क्लासीफाई करता है ऑर्गेनिज्म को उसके प्रॉपर्टीज़ के सेलुलर आर्किटेक्चर के बेसिस पे उसको हम डिफाइन करते हैं। अब इसको आप ब्रॉड टर्म में भी आप लिख सकते हैं, जिससे कि आपको आंसर पे मार्क्स अच्छे खासे मिल जाए। Then उसके बाद क्या है, साइटोलॉजिकल जो है यूज़ किया जाता है कैटेगराइज करने वाले ऑर्गेनिज्म को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, जो सेलुलर उसकी प्रॉपर्टीज होती है, जैसे कि आपका क्रोमोसोम हो गया है ना, काउंट एंड स्ट्रक्चर हो गया, इन सबको जानने में हेल्प करता है। Then उसके बाद लिखा है the tag the most often utilized parameter in taxonomy, जो है जो आपका मोस्ट जो आपका यूज़ किया जाता है, यूटिलाइज पैरामीटर जो यूज़ किया जाता है साइटोटैक्सोनॉमी में, वो आपका ऑर्गेनिज्म का क्या है, क्रोमोसोमल लेआउट है ना, उसके क्रोमोसोम्स के अकॉर्डिंग क्या है उसमें हम उसकी टैक्सोनॉमी करते हैं। Infer the relationship between the two creature, और क्या है हम दो क्रिएचर के बिटवीन हम रिलेशनशिप भी फाइंड आउट कर सकते हैं, क्या उसके क्रोमोसोम्स लेआउट के वजह से, ठीक है। Then उसके बाद यहाँ लिखा है the study of chromosomes जो है from many population within geographic races और species are is initial in cyto taxonomy. यहाँ पे क्या लिखा है, जो स्टडी करते हैं ना जो क्रोमोसोम्स की है ना, वो क्या हो सकता है फ्रॉम अलग अलग पॉपुलेशन, बहुत सारे पॉपुलेशन है किसी भी जियोग्राफिक रेसेस में है ना या फिर स्पीसीज में, वो क्या हो सकता है इनिशियल स्टेजेस में होता है, किसमें, साइटो टैक्सोनॉमी में, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको डिफाइन करना है cytological. Cytological just means cell से जो रिलेटेड, मतलब उसके सेल के फीचर्स के अकॉर्डिंग जब हम टैक्सोनॉमी करते हैं तो वो आपका साइटोलॉजिकल अप्रोच कहलाता है, ठीक है। तो ये आपको डिफाइन कर देना, पांच मार्क्स मिल जाएंगे। Then उसके बाद आपका सिक्स का सेकंड क्वेश्चन है। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन में आपका क्या है, explain the role of language in human evolution. क्या है कि ह्यूमन एवोल्यूशन में आपका जो क्या है जो लैंग्वेज का रोल है, जस्ट ये भी पता नहीं मेरे को बुक में मिला ही नहीं है क्वेश्चन का आंसर, बहुत ही अजीबोगरीब से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस में बड़े अजीबोगरीब से आते थे। खैर मैंने इसका भी आंसर निकालने की कोशिश की है। तो then यहाँ पे देख सकते हैं आप, साइंटिस्ट जो हैं have been influenced by the view of language. क्या है, एक तरीके से जब उनके बारे में लैंग्वेज की और उन्होंने देखा तो एक तरीके से काफ़ी उससे प्रभावित हुए, इन्फ्लुएंस हुए हैं ना व्यू ऑफ लैंग्वेज के अकॉर्डिंग। उनमें एक तरीके से often attributing the emergence of remarkable species specific ability of sing some single, जो एक तरीके से कैरेक्टर्स है ना, कुछ कैरेक्टर्स जो होते हैं ना, तो एक तरीके से इमरजेंस मिला, एक तरीके से इमरजेंस यानी एक तरीके से राइज अप होना ना ऑफ the remarkable species, जिसको मतलब वैसे स्पीसीज जिन्हें हम रिमार्क करते हैं उसके स्पेसिफिक एबिलिटी पे है ना, सम सिंगल पाइवोटल स्लैचुटरी। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे स्लैट क्या है, सैल्यूटेटरी है ना, सैल्यूटेटरी, ठीक है, salutary event in human evolution, एक तरीके से ह्यूमन में एवोल्यूशन में काफ़ी ज़्यादा इनका इन्फ्लुएंस रहा है। तो then यहाँ पे लिखा है I will refer this sudden evolutionary jump into true human, ठीक है। अगर हम ट्रू ह्यूमन लैंग्वेजेस की बात करें, लिंग्विस्ट सैल्यूटेशन की बात करें, लिंग्विस्टिक यानी जो भाषा से जुड़ा जो है, तो लिंग्विस्टिक सैल्यूटेशन जो है यहाँ पे लिखा है ब्रिकस्टोन nineteen ninety, Chom Chomsky nineteen seventy five, Hauser, ये इनके ये सारे साइंटिस्ट के नाम है। Tend to see the language as a very recent evolutionary event, ठीक है। लैंग्वेज जो है मतलब आपके ऑर्गेनिज्म तो काफ़ी समय से रह रहे हैं, है ना, लेकिन जो लैंग्वेज है वो आपका रिसेंटली इवॉल्व हुआ है इन ह्यूमन में या फिर ह्यूमन ह्यूमन स्पीसीज में, ठीक है। तो यहाँ पे एक लिखा है they can note the divergence of our hominid ancestor from the great apes, जो आपके क्या हैं, um, मतलब ये नोट कर वे ये नोट करते थे जो आपका डाइवर्जेंस जो है, जो हमारे होमिनिड एंसेस्टर है, जो हमारे होमोसेपियंस के एंसेस्टर कौन है, होमिनिड एंसेस्टर कहलाते हैं। जैसे कि ग्रेट एप एपिस जो हो गए ये अकोर होते थे लगभग सिक्स मिलियन ईयर एगो, है। हाउएवर the evidence जो है एक तरीके से बताता है कि ह्यूमन एक्टिविटीज जैसे हो गया आर्ट हो गया, आर्टिचेक, एग्रीकल्चर हो गया, राइटिंग हो गया, ब्यूरियल हो गया, पॉटरी हो गया, ज्वेलरी सेल्डम, ये सारे जो हैं आपके जो स्टोन एज में ये सारे जो आपके जो ह्यूमंस किया करते थे ना, तो एक तरीके से ये सारा चालीस हज़ार पुराना है। तो पूरा अगर हम बात करें जो लैंग्वेज का जो रोल है ह्यूमन एवोल्यूशन में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है एक तरीके से। यहाँ पे तो मैंने बहुत सारे पॉइंट्स को मेंशन नहीं करा है, आप बहुत सारे पॉइंट्स को मेंशन कर सकते हैं, जैसे कि ह्यूमंस ने अपने नॉलेज का जो एक्सचेंज जो है वो क्या कहते हैं लैंग्वेज के माध्यम से करा। एंड then क्या है काफ़ी एवोल्यूशन आपको क्या है ये लैंग्वेज के माध्यम से आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो आप और भी इसको क्या है डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। आपको जो भी पॉइंट अच्छा लगे आप उसको डिफाइन करें, क्योंकि हमें पाँच मार्क्स चाहिए, है ना, तो आपको किसी भी तरह लाना है। तो यहाँ पे हमारे शायद सिक्स क्वेश्चंस हो चुके हैं, ठीक है। तो I hope so आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, है ना। एक क्वेश्चन इसमें मिसिंग है, अगर मैं यहाँ पे पहले शुरू में ही आ जाऊँ, शुरू में आता हूँ, यहाँ पे कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया क्वेश्चन पेपर कहाँ, यहाँ पे शायद मैंने एक क्वेश्चन को डिस्कस नहीं करा। यहाँ पे कंपेयर करना था किसमें, डार्विनिज्म एंड लवरकिज्म, है ना, लवर लमरकिज्म, सॉरी लमरकिज्म, है ना, एग्जाम्पल के थ्रू। तो इसका है ना मैं पोस्ट पे डाल दूंगा आपको इसका आंसर, ठीक है। ये वाला मिस हो गया मेरे से, खैर उसके लिए माफ़ी चाहते हैं इसके लिए। Then इसका मैं आंसर क्या है पोस्ट पे अपलोड कर दूंगा अगर मुझे इसका आंसर मिल जाता है। इसका मेरे को वैसे भी आंसर मिला नहीं था बुक में लमरकिज्म के बारे में, इन साइंटिस्ट के डार डवार ये क्या है डार डार्विनिज्म के बारे में तो मिला, लेकिन लवरकिज्म के बारे में नहीं मिल रहा था। तो then ये वाला क्वेश्चन में भी शायद छूट गया मेरे से। ये दस नंबर का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और शायद आए भी ना ये चीज़, क्योंकि इन साइंटिस्ट का नाम मैंने देखा काफ़ी ढूंढा मिला ही नहीं, खैर रहने दिए। तो then ये वाला क्वेश्चन आपको मैं अगर मेरे को आंसर मिल जाता है तो then मैं इसका आपको नोटिफिकेशन आपको पोस्ट के माध्यम से दे दूंगा, ठीक है। तो I hope so आप सभी को ये वीडियो क्या होगी, अच्छी लगी होगी, ठीक है।
वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो अच्छी लगी हो तो आप क्या है इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, है ना, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, bell icon button को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। एंड then इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए क्योंकि कल ही आपका पेपर है और आज ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास पहुंच पाएगा, ठीक है। कमेंट करके बताइएगा जो भी आपकी क्वेरी हो, ठीक है। मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and best of luck for your upcoming exam B B Y C T one three three, ठीक है, ओके बाय।